दोस्तों कि आपको पता है कि इंडियन सिनेमा की सबसे बहतरेन मुवीज में से कांतारा मुवीज ने अपनी जगा बनाए थी वो भी 2022 के अंदर सिर्फ 14 करोड के बजट में बनी हुई इस मुवी ने पबलिक को इस तरीके से अपनी और खींचा जैसे कि मैगनेट खींचा हु वो आएगी 2024 को और दोस्तों ये कोई सीक्वल नहीं बलकि प्रीक्वल है अभी आप कहोगी प्रीक्वल क्या होता है जैसे कि स्टार वास मुवीज में पीछे का पहले दिखा दिया था और उसके बाद आगे की मुवीज में क्या हुआ था आगे के पार्ट में क्या हुआ थ और यहाँ पे जिस तरीके से रिशब शटी जो इस मुवी के अंदर भी as a hero, as a director और as a writer है उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से अपने आखो से acting की है इस teaser के अंदर वो मुझे बहुत अच्छी लगी और यह बंदा मैं guarantee के साथ कहता हूँ future में राजा मौली जैसा नाम करेगा और यहाँ पे जिस तरीके से रिशब शटी ऐसा डाढ़ी और बाल सब कुछ लंबे-लंबे किये हुए दिखाई दे रहे हमें उनके हाथ और बाड़ी के ओपर रुद्राक्ष की माला है हमें जिस तरीके से दिखाई दे रहे हैं तो मेरे ऐसा मन्य की शायद सीव जी के यह कोई follower या उनके आवतार के रूप में यह हमें दिखाई जाने वाले हैं साथ में जिस तरीके से वो गुफा के अंदर उपर के और देखते हैं और उनकी बाड़ी पर जिस तरीके से पूरा खून-खून ही दिखाई दे रहे हैं उससे मुझे ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा युद्ध हुआ होगा या बहुत बड़ी लड़ाई हुई होगी और उसके उपर जिस तरीके से कांतारा का बीजेम इसमें बैग्रोंड में बचता है भाई कानों को सुकुन दे वैसा बीजेम है तो मैं तो 100% शॉर शॉर्ट हूँ कि काना टका इंडस्ट्री में बहुत सारी मुविस आई और गई मगर ये चैप्टर वन किस तरीके से बहुत बड़ा कीर्तिमा स्थापित करेगी वो आप सोच भी नहीं सकते बहुत बड़ी उम्मीद है इस मुवी के साथ क्योंकि ये अल्रेड़ी एक सीक्वल है जो प्रीक्वल बनके हमारे सामने आने वाल है दोस्तो तो दोस्तो आप इस मुवी का कितना ज़्यादा वेट कर रहे हो आप कॉमेट में बता सकते हो दोस्तो जाते जाते मैं कहना चाहता हूँ कि पुश्पा 2 और कांतारा 2 इन दोनों मूवीज क्या हिस्ट्री बनाएगी या हिस्ट्री हो जाएगी आप कॉमेंट में बता सकते हो दोस्तो अगर वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तो थैंक्स पॉर वाच्ट